असलाव अलेकुम दोस्तों वेलकम बैक टूमाई यूट्यूब चेनल खान गोट फार्म दोस्तों अभी है खान गोट फार्म जो की निव ब्रांच प्लाई सेटप जो अभी स्टार्ड हुआ था उसी ब्रांच में है और सामका टाइम है दाने का टाइम है देखिए बकरों के आप दिन बाई कितने बगर आया भी पलाई पर भाई पचास-पचन बगरे माशाला और दो हफते हुए दो हफते के अंदर पचास-पचन बगरे माशाला काफी अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है दोस्तों आप लोग देख सकते यह पलाई के बगरे है पूरा तूर करा देता हूं आपको दाने का टाइम हैं अच्छा शाम के टाइम में दाना देते हैं इसा एका पार्टी का माल है या अलग-अलग किसी की दो ऐसा करके और यह सेक्षिन में आप देख सकते दोस्तों एक दो बकरे हैं बाकी सब भी फीमेल से बाड़े में माशा अल्ला कि दोस्तों क्या है कि रमजान का महीना चल रहा है इसलिए दिन में थोड़ा टाइम कम मिलता इसके लिए वीडियो शूट नहीं हो पा रहा है इसलिए हम लोग रात में वीडियो शूट कर रहे हैं आपको बकरे दिखा रहे हैं और भी कई सारे वीडियो सूट हो चुके हैं लेकिन इंशाल्ला बहुत जल्दी उनकी वीडियो आने वाली है जैसे खुर और वह को मैं शहला आप लोग देख सकते दोस्तों और अमधीन भेखलों को दाने में क्या दे रहे हैं जो सुबा में चन देतें और साम को जो देतें आचा हैं साम के टाइम जो और सुबा के टाइम में चनने माशाला और ग्रीण फीडर में जैसे चारा आता ही है खरी पत्ति यह जो यह जो गवार का चारा है यह सब देते हैं दिन में माशालला कर माशाला अगर किसी भाई को बकरे परचेज करके खान गोट फार्म पे प्लाइ पे रखना हो तो आप आप लोग कॉंटेक करें खान गोट फार पर आप लोगों को इस्क्रीन पर नमबर मिल जाएंगे आप यहां से नमबर ले सकते हैं कि यह तिनों नमबर है आप कोई भी नमबर पर कॉल कर सकते हैं और WhatsApp मैसेज भी कर सकते हैं और इंसाहल्ला बहुत जल्दी आप लोगों के लिए विज़न का भी वीडियो आने वला है क्योंके जो बड़े बखरेह और पकरेहे ये मेरे पास पिछले चार साड़े-चार महीने से मेरे पास भी है यानि मेरे पास से परचेस करके ही रखे हुए थे तो अभी जो न्यूव फार्म ओपन हुआ तो उसके अंदर लेके आ गए है कि अमने यह बख्रों का क्या वज़न होगा इस इनका वज़न है सब्सक्राइब सतर पिचातर किलो की पट्टी है माशालला तो दोस्ता इसमें से सिरफ तीन बकरे जो दो दो दान्थ है बाकी के सभी बकरे अधन्थ है माशालला वाह एक मिन खड़े रही है फोटो बहुत सांदार आ रहा है वाह वेरी गूड लॉकेशन यहां आजे यहां ओके तो आप लोग देख सकते हैं माशालला पूरा व्यू खान गोट फार्म का जो कि एक साइड से पूरा ओपन एरिया है और इंशालला आप लोगों के लिए और भी जो वीडियो जाएंगे यह साइड वीडियो के लिए एक जगा बना रहे है जैसे ग्रीन जो घास लगेगी आंदिन पर कब तक लग जाएगी जी बाई 15-20 दिन के अंदर अंदर इंशालला जरूर अमारी कोशिस है अच्छा यह और यहां पर यहां पर यह साइड में यह कौने के अंदर जो कस्टमर्स है वह अगर अपने बकरे देखने के लिए आएंगे तो उनके लिए भी रूम बनेगा अलग से प्रस्णली और यहां पर एक बड़ा रूम भी बनेगा वह रह सकते हैं यहां पर आके इंशालला आए चलिए अमदीन बहर अंदर चलते हैं अंदर से भी लोगों को वियू बता देते हैं कि मास्चालल्ला तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के पास शैर भी जरूर करें इंशालला मैं आप लोगों के लिए किसी चैनल खान गोट फार्म पे आप लोगों के लिए बहुत अच्छी वीडियो लेके आता रहूंगा और जो भी खान गोट फार्म के अपडेट होगी इंशालला हर दो तीन दिन के अंदर अंदर आप लोगों को मिलती रहेगी देख सकते हैं आप लोगों खान गोट फार्म का पूरा व्यू यह ओपन एरिया और यह अंदर का जो एरिया है मार्शालला है तो थेंक यू वरी मच फ्रेंड्स अल्ला हाफीज दोस्तों मिलते हैं इंशालला नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफीज